Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है इलेक्ट्रिक जनरेटर, हिंदी में बोलते हैं vidhyut janitra। यानी कि इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि vidhyut janitra kya hai, कैसे काम करता है, इसके अंदर का स्ट्रक्चर कैसा होता है और vidhyut janitra यानी कि इलेक्ट्रिक जनरेटर कितने प्रकार के होते हैं। सारी इंफॉर्मेशन हम vidhyut janitra के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है, और हर एक एक चीज़ इलेक्ट्रिक जनरेटर के बारे में जानेंगे, ठीक है। vidhyut janitra यानी कि इलेक्ट्रिक जनरेटर को आप लोग ऐसा हो ही नहीं सकता कि नहीं देखे हो। नहीं देखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं इमेज में दिखा दे रही हूँ। देखिए यही है इलेक्ट्रिक जनरेटर यानी कि vidhyut janitra। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है विद्युत धारा को उत्पन्न करना, विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट को जनरेट करना। जब हमारे घर की बिजली चली जाती है, लाइट कट जाता है, तो इसी जनरेटर को स्टार्ट कर दिया जाता है फट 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 कर कर, और फिर से लाइट आ जाता है हम लोगों के घर में, ठीक है, बिजली आ जाती है। तो यहाँ पर विद्युत जनरेटर क्या कर रहा है? विद्युत धारा को उत्पन्न कर रहा है। क्या कर रहा है? विद्युत धारा को उत्पन्न कर रहा है। यानी कि विद्युत जनरेटर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत धारा को उत्पन्न करती है, जनरेट करती है। यहाँ पर जो जनरेटर जो होता है ना, वो जनरेटर को घुमाया जाता है तभी ना विद्युत धारा उत्पन्न होता है। यानी कि जनरेटर घूमने के वजह से जो घूमने में ऊर्जा लगती है ना, उसको बोला जाता है यांत्रिक ऊर्जा, ठीक है। तो जनरेटर जब घूमता है तो वो यांत्रिक ऊर्जा लगती है और यांत्रिक ऊर्जा की वजह से वो विद्युत ऊर्जा हम लोगों को देता है। यानी कि हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि vidhyut janitra एक ऐसा युक्ति है, एक ऐसा यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। कन्वर्ट कर रहा है ना, वो खुद घूमता है तो यांत्रिक ऊर्जा हो गया और घूमकर हम लोगों को विद्युत ऊर्जा देता है, यानी कि विद्युत धारा देता है। तो यानी कि यांत्रिक ऊर्जा से वो विद्युत ऊर्जा दे रहा है। या फिर ये सारे डिफिनेशन को छोड़ छाड़ कर आप सिंपली बोलेंगे ना इतना कि vidhyut janitra एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत धारा को उत्पन्न करता है, यही बेस्ट डिफिनेशन है, ठीक है। vidhyut janitra क्या करता है? विद्युत धारा को उत्पन्न करता है। अब देखिए जो इलेक्ट्रिक जनरेटर यानी कि vidhyut janitra होता है वो दो टाइप का होता है, दो प्रकार का होता है। एक होता है डीसी जनरेटर, जिसको हिंदी में बोलते हैं दिष्ट धारा जनित्र, शॉर्टकट में इसमें इसको Dynamo भी बोलते हैं। दूसरा होता है AC Generator, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्रत्यावर्ती धारा जनित्र और इसको शॉर्टकट में बोलते हैं अल्टरनेटर। DC Generator को Dynamo इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें से डीसी करंट यानी कि Direct current उत्पन्न होता है, दिष्ट धारा उत्पन्न होती है। और AC Generator को अल्टरनेटर इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस जनरेटर से अल्टरनेटिंग करंट यानी कि एसी धारा उत्पन्न होती है, प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न होती है, ठीक है। अब बात ये आती है कि DC Generator जो होता है वो Direct current उत्पन्न करता है, ठीक है, लेकिन Direct current किसे कहते हैं, दिष्ट धारा किसे कहते हैं? तो देखिए दिष्ट धारा उसको कहते हैं जिसका मान हमेशा समान रहे। अगर किसी सर्किट से, किसी परिपथ से 10 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है ना, तो हमेशा 10 एम्पियर की प्रवाहित होती रहेगी, होती रहेगी, होती ही रहेगी और उसकी दिशा भी चेंज नहीं होगी, मतलब सिंपली 10 एम्पियर की प्रवाहित होती रहेगी समान मान में, ठीक है। तो उसको क्या बोल देंगे? दिष्ट धारा, Direct current. लेकिन एसी जो होता है ना वो अल्टरनेटिंग करंट उत्पन्न करता है, प्रत्यावर्ती धारा। तो प्रत्यावर्ती धारा किसे कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा ऐसी धारा होती है जिसका मान हमेशा चेंज होते रहता है और उसकी दिशा भी चेंज होती रहती है। मतलब ये दिष्ट धारा डायरेक्ट करंट की तरह नहीं होती है कि हमेशा किसी सर्किट से 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है कि तो 10 ही एम्पियर की धारा प्रवाहित होगी, ऐसा नहीं होता है। प्रत्यावर्ती धारा में जो करंट का मान होता है, धारा का मान होता है, वो हमेशा चेंज होते रहता है और उसकी दिशा भी चेंज होती रहती है। देखिए मान लीजिए कि किसी सर्किट से दस एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है ना, एसी प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित हो रही है, तो 10 एम्पियर की हमेशा नहीं प्रवाहित होगी, वो घट बढ़ घट बढ़ घट बढ़ होते ही रहेगा, ठीक है। और उसके साथ साथ उसकी दिशा भी चेंज होगी, कभी इधर से इधर जाएगी तो कभी इधर से इधर, मतलब निश्चित समय में समय निश्चित रहता है और उसकी दिशा भी चेंज होती रहती है। फिर कुछ समय पश्चात इधर से इधर, फिर इधर से इधर, फिर इधर से इधर, मतलब ये निश्चित समय में इसका दिशा क्या होते रहता है, चेंज होते रहता है। उसके साथ साथ उसका मान भी चेंज होते रहता है, करंट का मान भी चेंज होते रहता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रत्यावर्ती धारा, जिसका मान हमेशा चेंज होते रहता है। दिष्ट धारा का ग्राफ कैसे होता है, ऐसे होता है। देखिए ये एक्स अक्ष होता है, ये वाई अक्ष होता है। इस हमेशा किसी सर्किट से अगर आप 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित कर रहे हैं तो हमेशा 10 एम्पियर की प्रवाहित होगी, इसीलिए इसका लाइन क्या आता है, सीधा आता है। दिष्ट धारा का ग्राफ कैसे होता है, एकदम सीधा ऐसे। लेकिन प्रत्यावर्ती धारा में क्या होता है, हमेशा मान चेंज होते रहता है। अगर आप किसी सर्किट से 10 एम्पियर की धारा प्रवाहित करेंगे तो वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे घट बढ़ घट बढ़ होते ही रहेगा, इसीलिए इसको ऐसे दिखाते हैं प्रत्यावर्ती धारा को, ठीक है। और उसके साथ साथ प्रत्यावर्ती धारा का जो सिंबल होता है ना, संकेत, वो ऐसे होता है, ऐसे। लेकिन दिष्ट धारा का कैसे होता है, जिस तरह बैटरी, मतलब ये तो बैटरी से ही उत्पन्न होता है तो इसको प्लस माइनस से ही दिखाते हैं, लेकिन इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता, इसमें सिर्फ इसका सिंबल इस तरह होता है। मतलब दस किसी मतलब दिष्ट धारा को दिखाना है किसी सर्किट में तो आप लोग कैसे दिखाएंगे, ऐसे कर कर ऐसे, ठीक है। ये एक्स और ये वाई दिष्ट धारा है, ये किधर से किधर प्रवाहित होगा, इधर से इधर, ठीक है, प्लस से माइनस की तरफ। तो ये हो गया दिष्ट धारा का सिंबल, ठीक है। और प्रत्यावर्ती धारा को कैसे दिखाते हैं, इस तरह बीच में ऐसे कर कर दे देते हैं और इस तरह कर कर इस तरह एक्स वाई, और इसमें धारा कभी इधर से इधर प्रवाहित होगी तो कभी इधर से इधर प्रवाहित होगी, निश्चित समय में चेंज होते रहेगा धारा की दिशा, ठीक है। तो प्रत्यावर्ती धारा को ऐसे दिखाते हैं और दिष्ट धारा को ऐसे दिखाते हैं। तो यहाँ तक तो एक बात क्लियर है कि डीसी जनरेटर से डायरेक्ट करंट दिष्ट धारा उत्पन्न होती है, जिसका मान हमेशा समान रहता है, इसका करंट का मान कभी नहीं बदलता, हमेशा करंट जो होता है समान दिशा में समान मान में प्रवाहित होती है। और एसी जनरेटर से प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न होता है, अल्टरनेटिंग करंट, जिसका धारा का मान हमेशा बदलते रहता है और उसकी दिशा भी बदलती रहती है करंट का, ठीक है। तो ये जनरेटर दो प्रकार का हुआ, डीसी जनरेटर और एसी जनरेटर। अब हम लोग एक एक कर कर दोनों जनरेटर को समझेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं दिष्ट धारा जनित्र को, डीसी जनरेटर को, ये कैसे दिखता है, ये कैसे काम करता है, इसके अंदर का स्ट्रक्चर कैसे होता है, इसकी बनावट कैसी होती है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग दिष्ट धारा जनित्र से और इसको समझते हैं। सबसे पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब चलिए ज़रा समझ लेते हैं डीसी जनरेटर के बारे में, दिष्ट धारा जनित्र को, कि ये कैसे काम करता है और इसके अंदर का स्ट्रक्चर कैसा होता है। देखिए डीसी जनरेटर जो होता है ना, वो बिल्कुल विद्युत मोटर की तरह ही अंदर का स्ट्रक्चर होता है। विद्युत मोटर मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ ना, वहाँ पर देख लीजिएगा, बिल्कुल उसी तरह इसका भी स्ट्रक्चर होता है। डीसी जनरेटर में होता क्या है कि दो चुंबक होता है, एक चुंबक का एन वाला सिरा और दूसरे चुंबक का एस वाला सिरा। दोनों चुंबक के दोनों सिरे को लाकर इस तरह पास में रख दिया जाता है और उसके बाद से इसके बीच में रखा जाता है एक आयताकार तांबे की तार की कुंडली ए बी सी डी। ठीक है, ये तांबे की तार की कुंडली होती है जिसको एक नाम दे दिया गया है। क्या नाम दे दिया गया है? आर्मेचर। ठीक है, आर्मेचर नाम दे दिया गया है। यानी कि ये जो आर्मेचर है, तांबे की तार की कुंडली ए बी सी डी, इस आर्मेचर के दोनों तारों को लाकर इस तरह एक रिंग से जोड़ दिया जाता है। ये वलय दिख रहा है ना, आधा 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 बीच में से काट दिया गया, आधा वलय इधर आधा वलय इधर, मतलब ये रिंग से जुड़ा रहता है, जिसको स्प्लिट रिंग कहते हैं। मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ, ऐसे रिंग देख पा रहे हैं ना, इसी तरीके का रिंग होता है। ये रियल वाला मत समझ लीजिएगा, इस तरह रहता है। ठीक है, और जो, जो दोनों तार आया रहता है ना, वो इस तरह जुड़ा रहता है आकर। मान लीजिए ये दोनों तार हो गया, ये ये और ये, ये दोनों तार हो गया ना, इसको लाकर एक को एक को इस तरह लाकर जोड़ दिया जाता है और दूसरे वालों को इस तरह लाकर जोड़ दिया जाता है। बिल्कुल मोटर की तरह होता है इसके अंदर का स्ट्रक्चर। ठीक है, और देखिए ये रिंग हो गया आप लोगों का, और इसको बीच में से काट दिया जाता है, जैसे कि ये काटा है तो ये आधा वाला इधर चला जाएगा, आधा वाला इधर चला जाएगा। जो ये आधा वाला रिंग है इधर चला जाएगा, उसको बोल दिया गया है आर वन, यानी कि आर वन क्या है, अर्धवलय है। और ये इधर वाला जो अर्ध वाला है वो हो गया, क्या नाम रख दिया गया है, आर टू रख दिया गया है। ये रिंग हो गया। और उसके बाद से यही रिंग से एक ब्रश जुड़ा रहता है, देख रहे हैं, जिसको बोला जाता है ब्रुश, जिसको मैं दिखाई हूँ बी वन से, और जो दूसरा वाला वाला से दूसरा ब्रुश जुड़ा है उसको बी टू से दिखाई हूँ। ये ब्रुश ब्रश टाइप का रहता है, यहीं पर इस तरह लगा रहता है, ठीक है, इस तरह पकड़े रहता है दोनों तरफ, एक इधर से एक इधर से। और इसका काम क्या होता है ब्रूश का, कि ये जो वलय घूमेगा ना तो इसको पकड़ कर ऐसे सटे हुए घूमेगा ऐसे, मतलब मान लीजिए ये ब्रूस इसमें लगा है और जब ये वलय घूमेगा तो इसी से चिपके हुए घूमेगा, ऐसे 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 ऐसे, सिर्फ घुमाने का काम होता है। और इसमें से इस मतलब वलय में से धारा प्रवाहित होगी तो इस, एक मिनट रुकिए, इस वलय में से इस ब्रूस में भी ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है, और इसीलिए चिपका रहता है। तो इसमें से अगर धारा प्रवाहित होगी तो इसमें से होकर इस ब्रूस में भी आएगी और इधर से इधर प्रवाहित होने लगेगी, ठीक है। और ये ब्रूस घुमाने का काम करता है एक तरीके से। तो ये दोनों ब्रूस बी वन और बी टू लगा रहता है और उसके बाद से इसको लाकर एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया जाता है, ये देखने के लिए कि इसमें धारा प्रवाहित हो रही है कि नहीं। सिंपल ये होता है जनरेटर के अंदर का स्ट्रक्चर डीसी जनरेटर का। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये दोनों चुंबक है एन और एस, इन दोनों चुंबक के बीच चुंबकीय क्षेत्र होगा और चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी, तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ। मैं एक तीर से ऐसे दिखा दी हूँ, नॉर्थ से साउथ, मतलब इन दोनों चुंबक के बीच चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, नॉर्थ पोल से साउथ की तरफ, और इसी चुंबकीय क्षेत्र के बीच में ये क्या है आप लोगों का आर्मेचर है, आयताकार तांबे की तार की कुंडली। होता क्या है कि अब इस जनरेटर को आप लोग देखे होंगे कि घुमाया जाता है हैंडल से। यहाँ पर ये जो आयताकार कुंडली है ना आर्मेचर, इससे एक हैंडल लगा रहता है ऐसे, देख रहे हैं ये हैंडल है, और इसी को पकड़ कर ऐसे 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 घुमाया जाता है, फट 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 घुमाया जाता है। आप लोग देखे होंगे पक्का, ऐसे ऐसे घुमाया जाता है, धीरे धीरे फट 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 फट, धीरे धीरे स्टार्ट होते समय फट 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 करता है, और जब ये खुद अपने आप से घूमना स्टार्ट कर देता है तो फट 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 बहुत तेज़ चलने लगता है, और अब ये खुद खुद से ही घूमना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको घुमाते हैं बहुत तेज, और ये कुंडली क्या होती है, घूमना स्टार्ट हो जाती है। ये वाला, ये ए बी वाला जो सिरा है वो अंदर जाता है और सी डी वाला बाहर। ऐसे घुमाएंगे तो ये वाला जो कुंडली है वो अंदर ही ना जाएगी। मान लीजिए ये आयताकार कुंडली है, ये इस तरह रखा हुआ है, ठीक है, ये A B C D, A B C D इसी तरह कुंडली है। जब इसको आप लोग ऐसे ऐसे घुमाएंगे तो ये ऐसे ऐसे ही ना घूमेगी, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो ये ए बी है, ये अंदर की तरफ जा रहा है और सी डी जो है वो बाहर की तरफ आ रहा है, ठीक है, और इस तरह इस तरह घूम रही है। तो यहाँ पर घूमने से ही पता है क्या होता है, विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। आप लोगों को मैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण समझाई हूँ ना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण को उसमें क्या बताई हूँ, चुंबक और कुंडली के बीच सापेक्ष गति कराई जाती है, यानी कि गति कराई जाती है तो उस कुंडली में विद्युत धारा प्रेरित होती है, जिसको क्या बोलते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण नाम के वीडियो में मैं आप लोगों को समझाई हूँ। वहाँ पर अगर आप लोगों को विद्युत चुंबकीय प्रेरण समझ में आ गया है ना, तो ये टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा समझना। तो देखिए इसमें क्या होता है, वही चुंबकीय प्रेरण की घटना होती है यहाँ पर भी। यहाँ पर भी कुंडली क्या हो रहा है, लगातार गति कर रहा है, गोल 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 ऐसे घूम रहा है ना, ऐसे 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 घूम रहा है, ये गोल गोल लगातार गति करती रहती है। और ये दोनों चुंबक के बीच क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, और इसी चुंबकीय क्षेत्र में ये गति करती रहती है ऐसे गोल गोल। इसका मतलब इस कुंडली से होकर गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या है उसमें लगातार परिवर्तन होता है, क्योंकि ये कुंडली क्या हो रही है, लगातार घूम रही है, इसीलिए चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में लगातार परिवर्तन होता है। और मैं आप लोगों को विद्युत चुंबकीय प्रेरण वाले वीडियो में बता चुकी हूँ कि जब लगातार चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होगा तो उसमें से प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। तो इस कुंडली में क्या होगा, विद्युत धारा प्रेरित होगा। अब इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा क्या होगी, इसको हम लोग मालूम करते हैं। ये तो फिक्स है कि इसमें विद्युत धारा प्रेरित हो गया है क्योंकि इसको घुमाया जा रहा है, और जब घूमेगा तो इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में लगातार परिवर्तन होगा इस कुंडली में, और इसके वजह से इसमें धारा प्रेरित होगी। अब देखिए इसकी धारा की दिशा को निकालते हैं, ए और बी वाले सिरे को निकालते हैं। ये ए और बी वाले सिरे का गति, ए और बी वाले सिरे का गति कहाँ हो रहा है, अंदर की तरफ ये जा रहा है ए और बी वाला सिरा, और सी और डी वाला सिरा बाहर की तरफ आ रहा है, क्योंकि इस तरह हम लोग गति करा रहे हैं। तो ये अंदर की तरफ जा रहा है सिरा, ये बाहर की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ए और बी वाले के लिए हम लोग प्रेरित धारा की दिशा निकालते हैं। कैसे निकालेंगे, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से। क्या कहता है फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम कि अगर आप लोग दाएं हाथ की उंगलियों को ऐसे लंबवत सजा लिए, देख रहे हैं, ऐसे लंबवत सजा लिए, और तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाए और अंगूठा गति की दिशा को दिखाए, तो आपका जो मध्यमा है वो बताएगा कि धारा किधर प्रेरित हुई, किधर से किधर धारा प्रवाहित हुई। तो यहाँ पर भी हम इसी नियम का यूज़ करेंगे।
इधर में इस इस कंडीशन में चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या है, इधर से इधर। तर्जनी क्या दिखाता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, दिशा किधर है, इधर से इधर। तो लीजिए इसकी दिशा में कर दिए, चुंबकीय क्षेत्र क्षेत्र रेखाओं की दिशा को दिखा रहा है। गति किधर हो रहा है, गति हो रहा है ए और बी का अंदर की तरफ, और गति कौन दिखाता है, ये अंगूठा। गति की दिशा की तरफ इस अंगूठे को रखते हैं तो गति अंदर की तरफ हो रहा है, तो अंदर की तरफ अंगूठा कर दिए। तो मध्यमा आप लोगों का कहाँ इशारा कर रहा है, मध्यमा नीचे इशारा कर रहा है, मतलब ये ए और बी वाले सिरे पर जो धारा प्रवाहित हो रही है वो नीचे की तरफ ऐसे प्रवाहित हो रही है। तो ए और बी वाले सिरे के लिए निकल गया। अब सी और डी वाले सिरे के लिए निकालते हैं, ये किधर गति कर रहा है, तो ये बाहर की तरफ गति कर रहा है। तो फिर से यही वाला नियम यूज़ कीजिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखा को ये तर्जनी दिखाएगा, दिखा दिए। गति किधर से किधर हो रहा है, बाहर की तरफ, तो अंगूठा किधर रहेगा, बाहर की तरफ। लीजिए ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा को दिखा दिया और ये गति की दिशा को दिखा दिया कि बाहर गति हो रहा है। तो मध्यमा किधर इशारा कर रहा है, ऊपर की तरफ, मतलब इसमें ऊपर की तरफ विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। अब ये सर्किल पूरा हो गया, ऐसे होकर विद्युत धारा ऐसे और इस वलय से जुड़कर इस ब्रुश से होकर ऐसे आएगी, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर इससे ब्रुश से होकर ये वाले वलय से होकर ऐसे जाएगी, फिर ऐसे, फिर ये कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि इसमें जो विद्युत धारा प्रवाहित हुई वो इधर से इधर ऐसे। ये किलोमीटर क्या बताया कि इसमें विद्युत धारा एक्स से वाई की तरफ प्रवाहित हुआ, इधर से इधर प्रवाहित हुआ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये कुंडली नाच रही है, ऐसे गोल घूम रही है, ये अंदर की तरफ गया, ये बाहर की तरफ। आधा चक्कर के पश्चात ये ऐसे हो जाएगी। ठीक है, यानी कि इसका सी और डी वाला सिरा आधे चक्कर के बाद इधर आ जाएगा और ए और बी वाला सिरा इधर आ जाएगा। तो वही वाला कंडीशन आधे चक्कर वाला कंडीशन मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। ठीक है, देख रहे हैं ये जो ए और बी वाला सिरा है ये घूमने के बाद इधर गया और सी और डी वाला जो सिरा है वो घूमने के बाद इधर आ गया। ठीक है, अब देखिए आधे चक्कर के पश्चात उसी तरह होता है, जहाँ यहाँ पर जो कंडीशन हुआ है ना बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर होता क्या है, ये जो कुंडली घूमती है ना ऐसे, तो ये दोनों तार भी घूमेंगे। अब यहाँ पर ज़रा कॉम्प्लिकेटेड है समझना, देखिए ये दोनों तार ऐसे जुड़े हुए हैं, जब ये दोनों ये पूरी कुंडली घूमेगी, एक मिनट, ये कुंडली घूमेगी तो ये दोनों तार भी ऐसे घूमेंगे, ऐसे घूम रही है ना कुंडली, ये अंदर की तरफ जा रहा है, ये बाहर की तरफ, तो ये दोनों तार भी घूमेंगे। और इसका जो ये वलय है ना ये भी घूमता है। देखिए ये जो वलय है, ये रिंग जो है ये भी घूमता है, ये ब्रूस से अटैच रहता है और ब्रूस से चिपक कर ऐसे घूमता है। देखिए ऐसे घूमेगी, आधा चक्कर होगा और ये कुंडली जो है ऐसे आ जाएगी। यानी कि देखिए ये आर वन वाला वलय है और ये are to वाला वलय है, समझ लीजिए कि ये आधा पर से कट गया है, ये जो कटा है ना समझ लीजिए ये आधा पर से ऐसे कट गया है। ठीक है, ऐसे मार दे रही हूँ इधर से भी, ठीक है, समझ लीजिए आधा पर से कट गया।
ये अर्ध अर्ध वलय आर टू हो गया, ये आर वन हो गया, ठीक है। और इस तरह दोनों जुड़ी हुई है तार। आधा चक्कर लेगा तो कैसे होगा, देखिए ये क्या होगा, वलय ही घूमेगा, ऐसे घूमता है वलय, ठीक है। वलय घूमकर ऐसे आधे चक्कर के पश्चात ऐसे हो जाएगा। तो देख रहे हैं जो आर वन है वो उधर चला गया और आर टू जो है वो इधर आ गया आधे चक्कर के पश्चात। देख रहे हैं ये आर टू है, ये आर वन है, देखिए आर टू इधर आ गया और आर वन उधर चला गया, ठीक है। और फिर भी देखिए जब यहाँ पर सी और डी और ए भी आ जाएगा, मान लीजिए ये सी और डी इधर आ गया है ऐसे, ठीक है, तो फिर भी ये अंदर की तरफ गति कर रहा है और ये बाहर की तरफ गति कर रहा है। तो सी डी अंदर की तरफ कर, गति कर रहा है, इसका मतलब इसमें भी नीचे की तरफ ही धारा प्रवाहित होगी ऐसे, और ये बाहर की तरफ आ रहा है, इसके इसमें ऊपर की तरफ धारा प्रवाहित होगी, यानी कि इसमें अभी भी धारा एक्स से वाई ही प्रवाहित होगा, ठीक है। सिंपल, और कुछ नहीं रहता है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है आधे चक्कर के पश्चात ऐसे थी, ऐसे हो गई, फिर भी ये अंदर की तरफ जा रहा है, ये बाहर की तरफ आ रहा है और धारा की दिशा नहीं बदल रही है। मतलब इसमें क्या हो रहा है, डायरेक्ट करंट प्रवाहित हो रहा है। इसमें अभी भी एक्स से वाई की तरफ दिशा है धारा की, यानी कि ये जो जनरेटर है कौन सा जनरेटर है, डायरेक्ट करंट उत्पन्न करने वाला। इसमें दिशा भी नहीं चेंज हो रही है और मान भी नहीं चेंज हो रहा है। और इसी तरह ये सी और डी ऐसे घूमकर ऐसे आ जाएगा, फिर घूमेगी ऐसे आ जाएगी, फिर घूमेगी ऐसे, फिर घूमेगा ऐसा, फिर घूमेगी ऐसे, ठीक है। और इसी तरह घूमते रहेगा और धारा हमेशा, धारा की जो दिशा होगी वो इसी तरह रहेगी, एक्स से वाई की तरफ, कोई चेंजेस नहीं होगा। और इसी तरह घुमा घुमा कर विद्युत धारा को उत्पन्न किया जाता है, मतलब घूमते रहती है आप लोगों के जनरेटर और विद्युत धारा आप लोगों को मिलते रहता है। हो गया, यही है आप लोगों का दिष्ट धारा जनित्र। इसमें और कुछ नहीं होता है, मोटर की तरह होता है, ठीक है। इस इन इन्हीं दोनों के बीच ये गैल्वेनोमीटर जुड़ा है, इन दोनों के बीच वायरिंग कर देंगे, आप लोगों के घर में लाइट जलने लगेगा, ठीक है। तो ये हो गया डीसी जनरेटर। अब ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग एसी जनरेटर को समझते हैं। लीजिए अब चलिए जरा समझते हैं एसी जनरेटर को, यानी कि प्रत्यावर्ती धारा जनित्र को। इसके अंदर का भी स्ट्रक्चर ना डीसी जनरेटर की तरह ही होता है। इसमें भी दो चुंबक होते हैं, एक चुंबक का एन सिरा, दूसरे चुंबक का एस वाला सिरा, ये पास में रखे होते हैं, बीच में आर्मेचर होता है ए बी सी डी, और इनके बीच चुंबकीय क्षेत्र रेखा एन से एस की तरफ जाती है। और उसके बाद से फर्क सिर्फ इतना होता है डीसी जनरेटर में कि ये जो दोनों तार आए रहते हैं वो डीसी जनरेटर में अर्ध अर्ध वलय से जुड़े रहते हैं, मतलब एक ही वलय होता है उसको काट दिया जाता है। लेकिन इसमें ये जो दोनों तार होते हैं, ये तार के लिए एक अलग वलय होता है जिसको आर वन कहा गया है, और दूसरे तार के लिए ये दूसरा वलय होता है, दूसरा रिंग होता है जिसको आर टू कहा गया है। जैसे कि ये इसके लिए एक अलग हो गया और ये वाले तार के लिए अलग हो गया, ठीक है। लेकिन ये जो है ना, इस ये जो तार है ये इससे जुड़ा हुआ है। मान लीजिए ये आर वन हो गया, इस तरह जुड़ा हुआ है ये वाला तार, ऐसे, और ये जो तार है ये are to से इस तरह जुड़ा हुआ है, लेकिन इसमें से ऐसे गुजार दिया जाता है ऐसे, ठीक है, एक दूसरे के बराबर रखा जाता है इस तरह। ये जो तार है ये इस वलय में नहीं सटाया जाता है, सिर्फ गुजारा जाता है अंदर से। और ये जो तार है ये तो are to से जुड़ा रहता है, ठीक है, ये इस तरह अंदर से होकर गुजरा रहता है और ये are to से जुड़ा रहता है, ठीक है। और उसके बाद से ये आर वन से यानी कि वो वाले रिंग से बी वन ब्रूस जुड़ा रहता है और are to से बी टू ब्रूस जुड़ा रहता है। फिर लाकर इनको गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया जाता है, ये देखने के लिए कि इसमें धारा प्रवाहित हो रही है तो किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, ठीक है। इसको भी बिल्कुल डीसी जनरेटर की तरह ही घुमाया जाता है, फटफट फटफट कर कर। और उसके बाद से ये जब घूमेगा तो इसके लिए भी ए बी और ए बी सिरा जो है वो अंदर की तरफ जाएगा, सी डी सिरा बाहर की तरफ जाएगा, और घूमने की वजह से ए बी सिरे के ऊपर क्या होगा, धारा प्रेरित होगा। ए बी सिरा अंदर की तरफ जा रहा है तो धारा किधर से किधर प्रेरित होगा, अभी आप लोग समझे समझे थे ना कि ए बी सिरा अंदर की तरफ जा रहा था तो flemingkedaayehathkaniyam से किधर से किधर धारा प्रेरित हो रही थी, तो नीचे की तरफ। जब कोई सिरा अंदर की तरफ जा रहा है ना, अंदर की तरफ गति, तो उसकी धारा नीचे की तरफ प्रेरित होती है। तो देखिए नीचे की तरफ प्रेरित हो गया। सी डी सिरा बाहर की तरफ आ रहा था तो डीसी जनरेटर में आप लोग flemingkedaayehathkaniyam से किधर से किधर धारा प्रेरित हुई थी तो निकाले थे, तो सी डी जो बाहर की तरफ आ रहा था तो उसमें ऊपर की तरफ धारा प्रवाहित हो रही थी, ठीक है। ये जो है ए बी से धारा नीचे की तरफ प्रवाहित हो रही, इस तरह होकर ऐसे आएगी, और इस वलय से मतलब क्योंकि ये जो है ये वाला ए बी तार ये इससे जुड़ा है, रिंग से जुड़ा है, तो इससे जो धारा प्रेरित होगी इस रिंग में भी होकर और इस ब्रूस में आएगी, और ब्रूस से होकर ऐसे ऐसे फिर ऐसे होकर ऐसे जाएगी, फिर ऐसे होकर ये वाले बी वन से ये वाले रिंग में जाएगी, और इससे होकर ऊपर की तरफ ये वाले इधर से जाएगा, ठीक है। अंदर से ही घुसा है ना तो ऐसे जाएगा, फिर ये कंप्लीट हो जाएगा। मतलब इस तरह से इस तरफ धारा ऐसे चलती रहेगी, ये सर्किल कंप्लीट हो जाएगा। और गैल्वेनोमीटर क्या बताएगा कि एक्स से वाई की तरफ धारा प्रेरित हो रही है, यानी कि प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए जब ये आधा चक्कर लेगा, यानी कि ए बी सिरा अंदर की तरफ जा रहा है तो घूमकर अंदर की तरफ होकर जब ए बी सिरा इधर आएगा और सी डी बाहर की तरफ आ रहा है तो घूमकर ये इधर आ जाएगा सी और डी। तो देखिए क्या होगा, ये दोनों तार भी घूमेंगे, और जब घूमते हैं ना तो देखिए होता क्या है, यहाँ पर देखिए ब्लू कलर वाला इसमें जुड़ गया आर वन से, मेरा मार्कर जो है ब्लू कलर वाला वो इससे जुड़ गया आर वन वाला ऐसे, और ये ब्लैक कलर वाला जो मेरा मार्कर है वो इससे जुड़ गया, देखिए ऐसे, और ये इसको अंदर की तरफ गुजारा, ये वाला जो तार है ना इसको अंदर की तरफ गुजारा जाता है, ठीक है। अब देखिए आधे चक्कर के बाद ये जो ब्लू कलर वाला मेरा पेन है, ब्लू कलर वाला मार्कर है, वो उधर चला जाएगा और ये ब्लैक कलर वाला मार्कर है वो इधर आ जाएगा। देखिएगा कैसे आधा चक्कर के बाद ऐसे फिर ऐसे, देख रहे हैं ब्लू कलर वाला उधर चला गया और ब्लैक कलर वाला इधर आ गया। लेकिन अभी भी ब्लू कलर वाला किससे जुड़ा है, आर वन से जुड़ा है। देखिए ब्लू कलर वाला जो मेरा पेन था वो अब बाद में पहले भी आर वन से जुड़ा था और घूमने के बाद भी आर वन से ही जुड़ा है। और ये जो ब्लैक कलर वाला ब्लैक कलर वाला मार्कर है वो पहले भी are to से जुड़ा था और घूमने के बाद भी अभी भी are to से जुड़ा है, बस इसको अंदर से गुजारा गया है। देख रहे हैं इसको अंदर से, ये आर वन वाले अंदर से गुजारा गया है, ठीक है। और अभी भी आर वन, ठीक है, इस बी वन ब्रूस से जुड़ा है और R two B, B two brush से जुड़ा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर सी डी अंदर की तरफ जा रहा है और फिर ए बी जो है वो बाहर की तरफ आ रहा है। तो सी डी अंदर की तरफ जा रहा है तो इसमें धारा किधर से किधर प्रेरित होगी, तो जब कोई अंदर की तरफ गति करता है तो धारा नीचे की तरफ प्रेरित होती है, तो इसमें धारा नीचे की तरफ प्रेरित होगी। और ए और बी सिरा वाला सिरा बाहर आ रहा है, इसमें किधर धारा प्रेरित होगी, तो इसमें ऊपर की तरफ धारा प्रेरित होगी क्योंकि ये बाहर की तरफ आ रहा है, ठीक है। अब इसको सर्किल कंप्लीट कीजिए। सी और डी से नीचे की तरफ धारा प्रवाहित हो रही है तो ये ऐसे आएगी और इस वलय से होकर इसमें आएगी, ये वाले तार में, क्योंकि ये ऐसे जुड़ा है ना। देखिए ये जो तार है ये तो आर वन से जुड़ा ही है, ये वाला जो तार है ये आर वन से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये जो तार है ये इससे होकर गुजारा गया, इसमें सटाया नहीं गया, होकर गुजारा है। तो इस तार से अगर धारा प्रेरित होगी तो ऐसे होकर नीचे की तरफ जाएगी, यानी कि इससे धारा इसमें आएगी और फिर इस वलय से जुड़कर बी वन बी टू ब्रूस से होकर ऐसे धारा इस तरफ प्रेरित होगी और फिर इधर से होकर ऐसे और बी बी वन ब्रूस से होकर ऐसे वलय में जाएगा और फिर इधर से ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे होगा, फिर ऐसे, फिर ऐसे, मतलब इस तरह अब धारा प्रेरित होगी। और ये गैल्वेनोमीटर बताएगा कि इसमें y से x की तरफ धारा प्रेरित हो रही है, y से x की तरफ धारा प्रवाहित हो रही है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए क्या हुआ, y यहाँ पर पहले हुआ था x से y की तरफ धारा प्रवाह, अब यहाँ पर y से x की तरफ, और फिर अब ये सी डी अंदर की तरफ जाएगा, घूमकर अब ये इधर आ जाएगा, और ए और बी जो है बाहर की तरफ आ रहा है, घूमकर अब इधर आ जाएगा। फिर से यही वाला कंडीशन, फिर इसमें x से y, फिर आधा चक्कर लेगा, फिर ये वाला कंडीशन, फिर इसमें y से x धारा प्रवाहित होगा, फिर ये वाला कंडीशन, फिर इसमें x से y, फिर ये वाला कंडीशन, इसमें y से x, ठीक है। यहाँ पर हर बार क्या हो रहा है, धारा की दिशा चेंज हो रही है, और धारा की दिशा चेंज होती है किसी भी सर्किट में तो वो कौन सा धारा होता है, प्रत्यावर्ती धारा। इसमें धारा का मान भी चेंज होता है और धारा की दिशा भी चेंज होती है। मतलब ये जो जनरेटर है ये एसी करंट उत्पन्न कर रहा है, हर बार धारा की दिशा चेंज हो रही है और इसका मान भी चेंज होता है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का एसी जनरेटर। इसी तरह घूम घूम कर ये एसी जनरेटर क्या करता है, एसी करंट उत्पन्न करता है। क्लियर हो गई बात, ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। एक और टॉपिक बचा है आप लोगों के ये वाले चैप्टर का, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव नाम के चैप्टर का, ठीक है, जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। और उसके बाद आप लोगों के विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव नाम का चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।